भूमिहार महिला समाज की और से ब्रह्मरशी भवन में कदमा के एक मेला लगाया गया एक परदर्शनी लगाई गई जहां महिलाओं ने अपनी कारबार को बढ़ाने के लिए बिजनस ओरियेंटेशन के लिए बहुत सारी चीजें मेले में पेश की जिसमें कपड़े जुल्री आइटम्स और इस तरह के अन्ने महिलाओं के खासकर चीजें सामान जो है वो बिकरी के लिए थे अच्छा क्या जोड़ी हूँ पिछले लगभग दो महीने से और मैं अपना यहां पहली बार इस्टॉल लगाई हूँ और उससे मैं बहुत ही प्रत्साहित हूँ और साड़ी आइट प्रत्साहित हूँ और अपनी फ्रेंड सरकील में भी बोलूँगी कि आप लोग भी इससे जुड़िये और आप लोग भी आगे बढ़िये यही मेरी सुब कामना है मैं अपना साड़ी सूट कूर्ती और कॉस्मेटिक है औरी फ्लेम का उस स्टॉल लगाई हूँ जी मैं प्रेमा तिवारी जमस्वितपूर में रती हूँ और हम लोग आज यहां पे भूम्यार महिला समाज के दौरा हम लोग यहां पे सारे एक जुठ होके महिलाएं लोग हम लोग अपना स्टॉल लगाए हैं उसमें विभीन तरह के स्टॉल लगा हुआ यहां पे हम है कौस्मेय्टिक समान च्ञी यह लरी है और और सारी महिलाएं वि भी यहां लगाई हुई है खाने यह प्या समाण और कोर रिंस कारे लेच चादर वगएद अबर का भी यहां पर जूलरी है कुर्ती है बेटशिट वेगरा है दोहर है और इस तरह का बहुत सारा हूममेट भी है जैसे शैंपू वेगरा हो गया अगर बत्ती वो महिला जो है वो खुद हाथ से ही वनाई है और वो चिप्स तिलोरी यह सब जो हता है और चूडी चपल पर्स बहुत स से बनाया हुआ है और बाकी फिर हाँ कोड़ा नाम पते हैं खुषबूसिक मैं पुनिता तिवारी हूं मांगो में मेरा घर है लेकिन प्रोपर में उडिसा में रहती हूं और मेरा ओनलाइन बीजन चलता है कपड़े का फेम फैसन नाम है उसका और मेरी बहुत इक्छा थी क कि मैं अपने समाज के लोगों के तक मैं अपनी बाते पहुंचा सकूं और अपने पेज को पेज के बारे में अपने समाज को भी मैं बता सकूं और उनसे जुड़ूं मेरा ये फर्स्ट बार ही है मैं दो-तीन दिन पहले ही जुड़ी हूं मतलब अपने समाज में और ये फर सबसे मिलना था तो मैं आई बहुत अच्छा है मेरा जुवलिरी का भी है मेरा में काम फुटवियर का है फुटवियर का डिस्ट्रबूटर्शिप है मेरे हट्मन का चलाते हैं और मैं घर में बैटके खाली मुझे अच्छा नहीं लगता था मैं सोची मैं भी कुछ करती हूं तो मैंने ओनलाइन यह सुरू किया लेकिन मेरा ओनलाइन से ज्यादा ओफलाइन चल रहा है तो मुझे बहुत अच्छा लगा सबसे मिलके और दिदी लोगों को बहुत भाँ धन्यवाद ग्रूप बनाई और ग्रूप से मुझे ग्रूप में जोड़ें तो आप लोगा भी बहुत बहुत धन्यवाद और मुझे बहुत अच्छा लगा ऐसे हैं दो साल से बना हुगा लेकिन मैं नहीं जूड़ेंगी मैं अभी जूड़ेंगी